हेलो गाइज कैसे हो आज मैं आपके लिए लाया हूँ 30 by 30 का हाउस प्लान 900 स्कॉर फूर्ट का हाउस प्लान तो इसमें आपको फूल इंफोर्मेशन मिलेगा आपको अपने ड्रीम हाउस प्रॉजेक्ट को पूरा करने में तो देखिए कैसे मैंने इस प्लान को डिजाइन किया है पहले इसमें हम वेंटिलेशन रख लेते हैं इसे कि वेंटिलेशन इसमें आफ नाल है आप चाहें तो अपने इस आप से भी रख सकते हैं इसमें आपको फूल डिटेल्स मिलेगा माने वाल कितने का है कॉलम साइज क्या आएगा बील्डिंग कोश्ट क्या आएगा आपका रूम कितने हैं कितने का है यह सब फूल डिटेल्स आपको मिलेगा तो बने रहा हूँ वीडियो के से अजय कोश्ट के से इस में इसका वाल ड्रो कर रहा हूं, तो देखिए ये में इसके इनर वाल राते गहा हूं प्लाद कर रही चाओ, येजूार ़ता राते हूं कर रहा हुआ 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 है झाल यह पुले हैं अब मैं इसका वेंटेलेस्न ही जो आए ओगा है कि ड्रॉब कर रहा है ऐसे अब कलर कर रहा हूं इसे देखने में थोड़ा अच्छा लगता है तो इसको मैंने दुखा है बुजा रूम इसका जो साइज है एट फिट ऐसे है और शिक्स फिट ऐसा है यह हमारा बातरूम का ब्लैटरिंग शिक्स फिट फूर इंच ऐसा रखा है और शिक्स फिट वान इंच ऐसा है यह हमारा होगया ट्वालेट इसको सिक्स फिट फूर इंच ऐसा और फूर फिट ऐसा यह होगया हमारा बैडरूम इसको टैन फिट फिट इंच ऐसा रखा है और टैन फिट शिक्स इंच ऐसा रखा है यह होगया हमारा सेकंड बैडरूम इसको टैन फिट फिट फाइप इंच ऐसा एंड टैन फिट शिक्स इंच ऐसा ओके आई होप आपको समझ में आ रहा होगा यह होगया हमारा डाइनिंग डाइनिंग इसको एट फिट ऐसा रखा है एंड नाइन फिट टैन एंच ऐसा यह होगया हमारा कीचेन इसको मैंने रखा एट फिट ऐसा एंड एट फिट ऐसा यह हमारे स्टेर केस हो गया है इसको यहां से अप करेंगे थ्री फिट ऐसे थ्री फिट ऐसे और थ्री फिट ऐसा और यह यह जो हमारा स्पेस बच रहा है यहां से यहां तक का यह है एट फिट और यहां से इस यहां से और यहां तक का जो स्पेस है सिक्स फूट फॉर इंच यह हमारा हो गया में गेट यह हो गया हमारा ड्रॉइंग हाल ड्रॉइंग हाल इसको मैंने यहां पे जो स्पेस है उसके ट्वेंटी फीट नाइन इंच एंड ऐसा जो है नाइन फिट टैंच यहां पे आप सोफा से ट्रक सकते हैं यहां पे यहां पे टीवी यहां पे आप टीवी लगा सकते हैं बैट के देखने के लिए इसका है तो डारेक्शन है वो मैं बता दू इसका है यह आपका है इस्ट फेस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ बेड्रूम साइड बेड आप जो वास्तु के हिसाब से इसको ऐसे लगा वास्तु के हिसाब से अपना बेड ऐसे रख सकते हैं इसमें भी ऐसे ही आप अपने बेड रख सकते हैं अब मैं बता दू इसका कॉलम कॉलम यहां पर आएगा यहां पर एक यहां पर एक यहां पर एक यहां पर एक यहां पर कि अटे खूपरेंग। तो ऐसे कोलम आएगा इसका 16 कोलम आएगा और एक कोलम कोलम साइज जो होगा आपका कोलम साइज इसमें आप 10 इंच का कोलम रख सकते हैं और 4 टोर, 4 नमबर टोर, 16 mm का इसमें रख सकते हैं यह हो गया हमाँ 30 और यह 30 इंटू 30 का हाउस प्लान है 30 इंटू 30 हाउस प्लान इसमें वाल साइज जो है वाल साइज 5 इंटू इनर वाल 5 पिंच और आउटर वाल 5 पिंच और यह मैं बता दू आपको इसका डूर का दूर का साइज क्या रखना है तो यह देख लिजिए बेडरूम बेडरूम डूर थी फिट इन्टू शिक्स फिट शिक्स इंच हाइट टोलेट डूर टू फिट इन्टू शिक्स फिट शिक्स इंच विंडो इसमें तो और इसका बिल्डिंग कोस्ट में बता दूर का आयगा ईसका बिल्डिंग बिल्डिंग कोस्ट इसका जो बिल्डिंग कोस्ट आएगा इसका 15 to 18 लाक डिपेंड करता है आपके क्वार्टी एंड क्वेंटिटी के उपर तो यही है आज का प्लान गाईज अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइस सब्सक्राइब कोमेंट कर देना अगर नहीं अच्छा लगा हो तो डिसलाइक भी कर सकते हो थेंक्यू